कनिया जी आज नागपूर आया आप रैली निकाल रहे हैं और लारा भी बड़ा जोड़दार है यूँवा है जोश में लाएंगे इनको होश में किने होश में लाना है देखिए सबसे पहले तो आज भारत के पूर प्रधान मंतरी भारत रत्म और भारत में कम्प्यूटर और इलेक्ट्रोनिक क्रांती के जनक राजीब जी की जैनती है इस मोके पे पूरे देश में कॉंग्रेस पार्टी अलग-अलग तरह का कारिकरम कर रही है नागपूर का कारिकरम बहुत यूनीक है क्योंकि इन्होंने जो यहां पे रेली रखी है उसका नाम है टेक्नो रेली और और होश में लाना है उन लोगों को जो इस देश को बेच रहे हैं और होश में लाएंगे वो लोग जो इस देश को बचाना चाहते हैं और जो हमारे देश की आज सबसे बड़ी चुनोती है, महंगाई, बेकारी और देश के भीतर जिस तरह से सरकारी संस्थानों को लूटा जा रहा है और जो सरकारी दोस्त है, तो सरकारी संस्थानों की लूट और सरकारी दोस्तों को जो छूट है, उस सोच के खिलाफ जो है, इ इसकी सभी लोगों को, सभी माताओं, बहनों को, बुजर्गों को, नौजवानों को अपील है, को इसमें सामील हो, इस मुहीम को आगे बढ़ा है. आप लगता है, इस तरसी CDI का उपयोग किये जा रहा है, चैसे लोगे, क्या को दिया है? आप हमसे बेतर जानते हैं, हम यह कह रहे हैं कि एजनसियां हैं इस देश की रक्षा के लिए, लेकिन अभी जो सरकार है, वो अपनी कुरसी की सुरक्षा के लिए इसका दुरूपयोग कर रही है, लेकिन ये वक्त की बात है, कहते हैं कि सांच को आच नहीं होता है, जो सही है गज़त साबित नहीं किया जा सकता है, इस देश में विपक्ष का गला घोटने के लिए, सीबी आई का दुरूपयोग होता है, मुझे तो डर है कि कहीं गड़करी जी के खिलाब भी नसीबी आए आजये कुछ दिन में, क्यों ऐसा क्यों लग रहा है गड़कर जी?